अगर मोदी जी सच्छे होते तो उनको भी दुशार बच्छे होते हैं BJP मिन्स बर्का जूटा पाटी क्या कि दो आदमी का देश है अड़नी और अमोनी दो आदमी के लिए मोदी जी काम करते है मोदी सरकार निश्टा का हनन करने वाली सरकार है अगर आज चुना कर वाले हैं तो मोदी जी को अपना उकात पता चल जाएगा पूरे देश में कि जनता उनको कितना चाह रहा है 2024 में 20 सिट भी आजाए तो बुझेंगे कि बोलता भी नमस्कार मैं नाम रभिकान चौर अशियों आप देख रहे हैं मोदी सरकार ने जिस तरह से देश में एक वी लोगों की ऑक्सिजन की कमी से मौत नहीं होने वाले बयान को देकर मोदी सरकार फस गई है क्योंकि लगातार उन सरकारों की किरकिरी हो रही है क्योंकि हर लोगों ने उखरती सांसों को देखा है ऑक्सिजन की कमी के वज़त से अपनों को कई लोगों ने खोया है और ऐसे में बिहार के मंगल पाड़ने जो की स्वास्त मंत्री हैं उनका भी ये कहना कि बिहार में ऑक्सिजन के कमी के वज़े से लोगों की जाने नहीं गई है एक कहां तक जायज है इन तमाम मसलों पर हमारे साथ खास बाचित करने के लिए कॉंग्रेस नेता बिरंदर मोहन जाजी हैं आई अमसी दे जूरते अगर मोदी जी सच्छे होते तो उनको भी दुशार बच्छे होते आज नितीस जी जो बोले थे याद होगा आप लोग सभी जंता को बीजेपी मिन्स बरकाज जूटा पाटी यह हम नहीं बोलते हैं उनी के गटबंदन के नेता जो मंत्री बनाये हुए हैं इनको बोले थे कि बरका जूटा पाटी है और सही में सावित उकर दिये यह बयान दे करके सावित कर दिये कि सही में जूटा है देश को बरगला करके सत्ता हथिया करके देश पर हुकुमत चलना चाहती है यह सरकार जंता पिस रही है जंता मर रही है गरीवी से बहाल है बीजेपी तो कह रही कि कांग्रेस मुक्त भारत बनाने की दिसान में वो मुहिम चलाए वे हैं और कांग्रेस मुक्त होने के कगार पर देखिए बीजेपी कभी दो सीट में राहा करती थी हम लोग तो समय राजिती नहीं करते थे लेकिन सुनते थे समय आने बाला है 20 सीट से ज्यादा उनका दूजार चोबीस में 20 सीट भी आ जाये तो बुझेंगे कि अभी चुनाव करके देख लिए अगर आज चुनाव कर बाले हैं तो मोदी जी को अपना उकाद पता चल जाएगा पूरे देश में कि जनता उनको कितना चाहरा मोदी जी तो पहा रहे हैं वाव चुनाएं गया उनको बोलने मन की बात करेंगे कभी अधिया से बात करके तो देखे होक्त को है। अक्षय कुमार मिर्या है जनता को बेपू बनाते हैं जनता को बेपू बनाते हैं मिर्या रवी कौन जी को दे इंटर्वीर रवीष कुमार को दे रवीष कुमार को दे बहुत सारे हैं बहुत सारे पत्रकार हैं जो हमारे पत्रकार से जाते हैं पत्रकार के सामने जाते ही नही है अगर चले जाएंगे तो उनका पक्षिया उखर बजाएगा पूरा देश तूफू करेगा जोई लूट किये हैं कोरणा के नाम पर जंता के पैसा को सब विधायक का दुदू करोर सीज जादा बोलियेगा तो फिर आप्टों पर भी जो है करते हैं गेस सारे 300 रुपईया सिलेंडर पर रमन मोहन सिंग सरकार छोड़े थे सारे 300 रुपईया सलेंडर अज 1000 रुपईया सलेंडर है गरीब के घर में चुला जलने वाला चीज इस पर सरकार का ध्यौन ही नहीं पुजला योजना उदिये लेकिन उजला योजना का सिरेंडर फिर उनी के पास वापत चला गया कारपोरेट तो हमारे आधरनिय राहुल गौंधी जी बोलबे करते हैं कि दो आदमी का देश है अड़ानी और अमोनी दो आदमी के लिए मोधी जी काम करते है किसरा आदमी उनके नजर में है ही नहीं जनता तो है ही नहीं किसान आज रोड़ पर है बेरुजगार नौजवान बेरुजगार है इस पर उनका कहीं कोई धियान नहीं है मोधी सरकार निश्ता का हनन करने वाली सरकार है इस सरकार को जनता से कोई लेना देना नहीं है सिर्फ जूटा बादा करती है लेकिन आप बताईए कि एक ही बादे पर इखरी उत्री हो ये सरकार सुरू से जूट बोलते हुए आई